नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
महाराष्ट्र में 22 दिसंबर से 5 जनवरी तक नाइट कर्फ्यू। देश कोरोना वायरस का जंग लगातार जीत रहा है। रोजाना कोरोना संक्रमण के नए मामले में कमी दर्ज की जा रही है। इसी बीच महाराष्ट्र की उद्धव ठाकरे सरकार ने कोरोना के बढ़ते संक्रमण को रोकने के लिए बड़ा फैसला लिया है। बता दें, महाराष्ट्र सरकार ने राज्य के नगर निगम क्षेत्रों में 22 दिसंबर से 5 जनवरी तक नाइट कर्फ्यू की घोषणा कर दी है। कर्फ्यू रात 11 बजे से सुबह 6 बजे तक प्रभावी होगी। वहीं महाराष्ट्र सरकार ने यूरोप से राज्य में आने वालों के लिए सख्ती बढ़ा दी है।
बता
महाराष्ट्र में अगले छह महीने तक मास्क पहनना अनिवार्य कर दिया गया है। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने लोगों से नौ वर्ष के उत्सव के दौरान सतर्क रहने की अपील की है। झारखंड शीतलहरी की चपेट में है। पश्चिमी विक्षोभ के कारण झारखंड में आ रही सर्द हवा से सामान्य जनजीवन प्रभावित है। अधिकतर जिलों में न्यूनतम तापमान पाँच से दस डिग्री सेल्सियस के बीच रिकॉर्ड किया जा रहा है। बता दें, मैक्लुस्कीगंज, कांके समेत कई इलाकों में ओस की बूंदें बर्फ की तरह जम जा रही है। वहीं रांची स्थित भारतीय मौसम विज्ञान विभाग के वरीय वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया कि अगले तीन चार दिनों का पूरा झारखंड में इसी तरह से ठंड का असर बरकरार रहेगा। कुछ इलाकों में न्यूनतम तापमान में दो से तीन डिग्री की गिरावट भी दर्ज की जा सकती है। वहीं बंगाल की खाड़ी में आ रही नमी और पश्चिमी विक्षोभ के कारण नए साल के पहले सप्ताह में गढ़वा, पलामू, चतरा और लोहरदगा जिला में बारिश हो सकती है। कोचिंग खोलने की मांग को लेकर रैली। झारखंड में कोचिंग संस्थान खोलने सहित अन्य मांग को लेकर झारखंड कोचिंग एसोसिएशन की ओर से सोमवार को रैली निकाली गई। जेल चौक से लालपुर चौक तक रैली निकाली गई। बता दें, इसमें रांची के 200 से अधिक कोचिंग संस्थानों के सदस्यों ने हिस्सा लिया। कोचिंग एसोसिएशन के संरक्षक अजय कुमार सिंह ने कहा कि राज्य सरकार ने दसवीं और बारहवीं के लिए स्कूल खोलने की इजाज़त दे दी है। सरकार के अन्य ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट भी खोल दिए गए हैं, तो निजी कोचिंग संस्थानों के साथ सौतेले व्यवहार क्यों? झारखंड के युवाओं के लिए खुशखबरी, मार्च तक पंद्रह हजार सरकारी नौकरी। झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren ने अगले वर्ष मार्च तक 10 से पंद्रह हजार युवाओं को सरकारी नौकरी की घोषणा की है। बता दें, सीएम ने सोमवार को दुमका में कहा कि कोरोना महामारी संकट से निपटते हुए विकास की गति तेज करने हेतु सरकार कार्य कर रही है। रोजगार सृजन सरकार की प्राथमिकता है। माना जा रहा है कि मुख्यमंत्री उनतीस दिसंबर को झारखंड सरकार की पहली वर्षगांठ के मौके पर इन सरकारी नौकरी का औपचारिक ऐलान करेंगे। इसके लिए नियुक्ति प्रक्रिया नए साल में जनवरी फरवरी में शुरू हो जाएगी। झारखंड के हर जिले में तीन सरकारी स्कूलों को मिलेगी सीबीएसई बोर्ड की मान्यता। राज्य सरकार अस्सी विद्यालयों में अंग्रेजी माध्यम में पढ़ाई शुरू करेगी। बता दें, इन विद्यालयों को सीबीएसई बोर्ड की मान्यता दिलाई जाएगी। इसकी प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। प्रथम चरण में अस्सी में से पच्चीस स्कूलों को सीबीएसई से मान्यता दिलाई जाएगी।
इसके लिए झारखंड शिक्षा परियोजना ने एनओसी का प्रस्ताव विभाग को भेजा है। बता दें, जिन विद्यालयों को सीबीएसई बोर्ड से मान्यता दिलाई जाएगी उनका चयन कर लिया गया है। इसके तहत हर जिले के एक एक बालिका विद्यालय, एक कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय के अलावा सभी जिला स्कूल को सम्मिलित किया गया है। झारखंड में पंद्रह लाख का इनामी नक्सली मारा गया। झारखंड के खूंटी जिले में सोमवार को सुरक्षा बलों के साथ मुठभेड़ में पंद्रह लाख रुपए का एक इनामी नक्सली मारा गया। बता दें, प्रतिबंधित माओवादी संगठन People's Liberation Front of India का जोनल कमांडर जिंदन गुदिया राज्य पुलिस और केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के संयुक्त अभियान में मारा गया। जिंदन का नाम नक्सली गतिविधियों से संबंधित सौ से ज्यादा आपराधिक मामलों में दर्ज था। बता दें, जिंदन लंबे समय से राज्य पुलिस का वांछित था। झारखंड में ठंड बढ़ने से ब्रेन हेमरेज व ब्रेन स्ट्रोक का खतरा बढ़ा। राजधानी में ठंडी हवाओं का असर लोगों के स्वास्थ्य पर पड़ने लगा है। बता दें, मौसमी बीमारी के चपेट में आने के बाद लोग अस्पतालों में भर्ती होने लगे हैं। सबसे ज्यादा खतरा ब्लड प्रेशर और ब्रेन स्ट्रोक का हो गया है। अचानक बीपी का लेवल बढ़ने के कारण ब्रेन हेमरेज हो जा रहा है। वहीं मेडिसिन विभाग व न्यूरोलॉजी विभाग के डॉक्टरों की माने तो प्रतिदिन एक से दो मरीज ब्रेन हेमरेज व आठ से दस मरीज ब्रेन स्ट्रोक के आ रहे हैं। झारखंड में खुले स्कूल 50 प्रतिशत तक पहुँचे छात्र। कोरोना के कारण नौ माह के बाद स्कूल कक्षा 10 तथा 12 के लिए खुलने के बाद पहले दिन सोमवार को सरकारी माध्यमिक स्कूलों में बयालीस से अंठावन फीसदी बच्चों की उपस्थिति रही। बता दें, झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद को देर शाम तक जिलों से मिली रिपोर्ट में इतनी उपस्थिति सामने आई है। हालाँकि परिषद के पदाधिकारियों को मंगलवार से इसमें और वृद्धि होने की उम्मीद है। झारखंड में एक सौ तिहत्तर नए संक्रमितों की पुष्टि हुई है, जो रांची से छियासी, पूर्वी सिंहभूम से तेईस मिले हैं। गिरिडीह, लातेहार, पाकुड़, साहेबगंज, सरायकेला, खरसावां तथा सिमडेगा से कोई भी संक्रमित नहीं मिले हैं। बाकी शेष जिलों से दस से कम की संख्या में संक्रमित की पुष्टि हुई है। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या एक लाख तेरह हजार एक सौ अंठानवे है, जबकि एक लाख दस हजार पाँच सौ बारह लोग स्वस्थ हुए और एक हजार ग्यारह की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या एक करोड़ पचहत्तर हजार चार सौ बाईस है, जबकि छियानवे लाख पैंतीस हजार छः सौ चौदह लोग स्वस्थ हुए और एक लाख छियालीस हजार एक सौ पैंतालीस की मृत्यु हो गई। भारत में कुल एक्टिव केस दो लाख नब्बे हजार नौ सौ सतहत्तर है, वहीं झारखंड में एक्टिव केस सोलह सौ पचहत्तर है। जेएसएससी में एक हजार पदों के लिए वैकेंसी। जेएसएससी एक हजार वैकेंसी राज्य के पाँचों विश्वविद्यालयों रांची विश्वविद्यालय, कोल्हान विश्वविद्यालय, विनोबा भावे विश्वविद्यालय, नीलांबर पीताम्बर विश्वविद्यालय तथा सिद्धू कान्हू विश्वविद्यालय में तृतीय श्रेणी के रिक्त पदों पर शीघ्र नियुक्ति होगी। इन पदों पर नियुक्ति झारखंड कर्मचारी चयन आयोग के माध्यम से होगी। बता दें, उच्च तकनीकी शिक्षा विभाग ने इसकी तैयारी पूरी कर ली है। बता दें, उच्च शिक्षा निदेशक ने इसकी पुष्टि करते हुए कहा कि आयोग को नियुक्ति के लिए प्रस्ताव भेजा जा रहा है। आयोग से शीघ्र नियुक्ति प्रक्रिया पूरी करने का अनुरोध भी किया जा रहा है। उनके अनुसार पाँचों विश्वविद्यालय में तृतीय श्रेणी के लगभग एक हजार पदों पर नियुक्ति होगी।
हर जिले में हो रही धान की खरीद। उरांव। खाद्य आपूर्ति मंत्री रामेश्वर उरांव ने कहा कि धान खरीद की प्रक्रिया में खासी तेजी आई है। राज्य के सभी जिलों के क्रय केंद्रों से धान की खरीद शुरू कर दी गई है। नेपाल हाउस सचिवालय में मीडिया से बातचीत में उन्होंने कहा कि इस वर्ष किसानों की सहूलियत देखते हुए पिछले साल से डेढ़ गुना अधिक धान क्रय केंद्र शुरू किए जा रहे हैं। इस मौके पर कृषि मंत्री बादल और विधायक लंबोदर महतो भी उपस्थित थे। बता दें, सोमवार को राज्य के सभी जिलों में किसानों से ग्यारह हजार नौ सौ अट्ठासी क्विंटल धान की खरीद हुई। अब तक राज्य भर में एक लाख सैंतीस हजार छह सौ बारह क्विंटल धान की खरीद हुई है। मदरसा में शिक्षक नियुक्ति का आधार बनेगी मेधा। राज्य के मदरसों में शिक्षा की गुणवत्ता सुधारने के लिए राज्य सरकार उनमें होने वाली शिक्षकों की नियुक्ति में अपना हस्तक्षेप बढ़ाएगी। इसे लेकर न केवल पहली बार शिक्षक नियुक्ति की शर्तें निर्धारित की जा रही है, बल्कि नियुक्ति को लेकर गठित होने वाली समिति में राज्य सरकार तथा झारखंड एकेडमिक काउंसिल जैक के प्रतिनिधियों को शामिल करने की तैयारी चल रही है। बता दें, स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने शिक्षकों व अन्य कर्मियों की नियुक्ति के लिए नियमावली तैयार कर इस पर जैक से सुझाव मांगे हैं। झारखंड में फिजिकल कोर्ट शुरू करने की मांग तेज। झारखंड की सभी निचली अदालतों में फिजिकल सुनवाई होने की मांग तेज हो गई है। कोरोना संक्रमण में कमी और वकीलों की आर्थिक स्थिति खराब होने का हवाला देते हुए जल्द से जल्द फिजिकल कोर्ट शुरू करने की मांग की जा रही है। दरअसल झारखंड स्टेट बार काउंसिल की ओर से इसको लेकर सभी जिला बार संघों से राय मांगी गई थी। इसमें से अधिकतर संघों और वकीलों ने फिजिकल कोर्ट शुरू करने की बात कही है। अपने बयानों से युवाओं को छलना बंद करे मुख्यमंत्री दीपक प्रकाश। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष और सांसद दीपक प्रकाश ने मुख्यमंत्री Hemant Soren के बयान पर कड़ी प्रतिक्रिया देते हुए कहा है कि अब तो बयानों से राज्य के युवाओं बेरोजगारों को छलना बंद करे मुख्यमंत्री। राज्य के युवा महासंगठन की सरकार में पहले से ही बहुत छले जा चुके हैं। प्रकाश ने सोमवार को कहा कि मुख्यमंत्री का आज यह बयान हास्यास्पद है, जिसमें उन्होंने आगामी फरवरी मार्च तक पंद्रह हजार नौकरी दिए जाने की बात कही है। उन्होंने कहा कि एक साल में पाँच लाख नौकरी देने और पूरा नहीं करने पर इस्तीफा की बात करने वाले मुख्यमंत्री आज मार्च तक पंद्रह हजार बेरोजगार को नौकरी देने की घोषणा कर रहे हैं। अल्पसंख्यक मुसलमानों की समस्या मुख्यमंत्री से हल करवाएँगे उरांव। अल्पसंख्यक मुस्लिम समाज की तरफ से जो मांग रखी गई है वह वाजिब मांग है, इसके लिए हमारी सरकार प्रतिबद्ध है। हम बहुत जल्द अल्पसंख्यकों के मामलों एवं कुरैशी समाज के समस्याओं को लेकर मुख्यमंत्री Hemant Soren से बात करेंगे और इसका समाधान निकालने की भरपूर कोशिश करेंगे। उक्त बातें कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष रामेश्वर उरांव ने सोमवार को झारखंड जमीअतुल कुरैश के अध्यक्ष मुजीब कुरैशी के नेतृत्व में आयोजित अल्पसंख्यक मुस्लिम समाज की समस्याओं के समाधान के लिए एक दिवसीय राज्य स्तरीय सम्मेलन में बोल रहे थे।
उग्रवादी सरेंडर करे नहीं तो मारे जाएंगे डीजीपी। प्रतिबंधित उग्रवादी संगठन People's Liberation Front of India के 15 लाख के इनामी जीदन गुड़िया के मुठभेड़ में मारे जाने के बाद झारखंड के डीजीपी एमवी राव ने पीएलएफआई के सभी उग्रवादियों को आत्मसमर्पण करने की चेतावनी दी है। उन्होंने कहा कि उग्रवादी हथियार डाल दे, नहीं तो वह भी जीदन की तरह मारे जाएंगे। सोमवार को डीजीपी पत्रकारों से बातचीत कर रहे थे। छापेमारी कर 12 बाल मजदूरों को कराया गया मुक्त। बचपन बचाओ आंदोलन की शिकायत पर जिला धावा दल ने श्रम अधीक्षक प्रवीण कुमार के नेतृत्व सघन छापेमारी कर 12 बाल मजदूरों को मुक्त कराया। बता दें, उपायुक्त ने निर्देश दिया है कि मुक्त किए गए सभी बाल मजदूरों को पुनर्वास से जोड़ा जाए। लिंग जांच करने वाले अल्ट्रासाउंड के विरुद्ध कार्रवाई, धनबाद उपायुक्त। धनबाद जिला में पीसी एंड पीएनडीटी एक्ट का उल्लंघन कर लिंग जांच करने वाले अल्ट्रासाउंड सेंटरों के विरुद्ध कड़ी कार्रवाई की जाएगी। यह निर्देश उपायुक्त उमाशंकर सिंह ने सोमवार को पीसी एंड पीएनडीटी एक्ट की जिला सलाहकार समिति की बैठक में दिया। उपायुक्त ने कहा कि जिला प्रशासन को ऐसे कई अल्ट्रासाउंड सेंटरों के विरुद्ध गुप्त सूचना मिली है, जहां एक्ट का उल्लंघन कर चोरी छुपे भारी रकम की वसूली कर लिंग जांच की जा रही है। किसान आंदोलन के समर्थन में कोडरमा में सामूहिक उपवास। दिल्ली किसान आंदोलन के समर्थन एवं दमनकारी कृषि कानून को वापस लेने के सवाल पर भाकपा राज्य परिषद के फैसले को लेकर अखिल भारतीय किसान सभा कोडरमा इकाई ने सोमवार को सामूहिक उपवास किया। बता दें, इस दौरान 11 बजे से 4 बजे तक दर्जनों किसान सामूहिक उपवास में बैठे। युवाओं के कौशल विकास के लिए सभी प्रयास किए जाएं, खूंटी डीसी। खूंटी उपायुक्त शशि रंजन की अध्यक्षता में जिला कौशल समिति की बैठक सोमवार को आयोजित हुई। इस दौरान जिला स्तरीय स्किल गैप और डिमांड असेसमेंट कौशल प्रशिक्षण योजना बनाने के संबंध में विस्तार से चर्चा की गई। उपायुक्त ने डिस्ट्रिक्ट स्किल कमेटी द्वारा विभिन्न प्रकार के जागरूकता कार्यक्रम व एडवोकेसी के माध्यम से जिला स्तर पर अभ्यर्थियों का मोबिलाइजेशन, कौशल मेलों आदि के आयोजन करने के निर्देश दिए। रांची का मशहूर Kumar girls hostel seal. Ranchi नगर निगम अब राजधानी के वैसे भवनों जो पास किए नक्शा के नियमों का उल्लंघन कर रहे हैं, उन पर कार्रवाई करनी शुरू कर दी है। नगर आयुक्त के निर्देश पर सोमवार को निगम के टाउन प्लानर के नेतृत्व में एक टीम ने लालपुर के पीस रोड स्थित कुमार गर्ल्स हॉस्टल के बी ब्लॉक को सील कर दिया। बता दें, हॉस्टल को सील करने के लिए निगम के टाउन प्लानर श्रीकांत शरण दल टीम के साथ पहुंचे थे। धन्यवाद।